नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
हरियाणा के बहुचर्चित एयर होस्टेस गीतिका सुसाइड केस में दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में मंगलवार को विधायक गोपाल कांडा को बरी कर दिया। हरियाणा के गृह राज्य मंत्री रह चुके कांडा इस केस के मुख्य आरोपी थे। वे इस मामले में 18 महीने जेल में भी रह चुके हैं। 11 साल बाद इस फैसले पर जब कांडा से प्रतिक्रिया मांगी गई तो उन्होंने हाथ जोड़े और कुछ नहीं कहा। हालांकि बाद में गोपाल कांडा ने मीडिया से कहा, मेरे खिलाफ एक भी सबूत या कुछ नहीं था, ये सिर्फ और सिर्फ बनाया गया था। ये किस सोच से और क्यों बनाया गया था, ये कोर्ट ने आज फैसला दे दिया, ये सबके सामने है। गोपाल कांडा के वकील आर एस मालिक ने कहा कि पहले दिन से ही उनके क्लाइंट के खिलाफ एविडेंस नहीं थे। कोर्ट ने कांडा के साथ उनकी एयरलाइंस कंपनी एमडीएलआर कंपनी की मैनेजर अरुणा चड्डा को भी इस केस में बरी कर दिया। वहीं इस फैसले के बाद गीतिका के भाई अंकित ने कहा कि मैं अभी भी बात करने की स्थिति में नहीं हूं, अभी सोचूंगा कि हमें आगे क्या करना है। गोपाल कांडा के लिए फैसला काफी राहत भरा रहा, क्योंकि इस पर उनका राजनीतिक भविष्य टिका था। अगर कोर्ट दोषी ठहरा देती तो उनका विधायक पद जा सकता था। गीतिका विधायक कांडा की एयरलाइंस में एयर होस्टेस के तौर पर काम करती थी। उसने 23 साल की उम्र में 5 अगस्त 2012 को दिल्ली के अशोक विहार स्थित अपने ही फ्लैट में सुसाइड कर लिया था। गीतिका के परिवार ने गोपाल कांडा पर गीतिका को परेशान करने का आरोप लगाते हुए उसे ही मौत का जिम्मेदार बताया था।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।